हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम field component के बारे में थोड़ा और पढ़ेंगे। सो, जैसे कि मैंने पहले बताया था, field component by default render करता है HTML input element को, और दूसरा ये हैंडल सबमिट और हैंडल ब्लर को हुक करता है। सो हमको यहाँ डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। अभी थोड़ा और जानते हैं field component के बारे में। So field component additional prop को रेंडर करता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि हमने आईडी एट्रीब्यूट यहाँ पर दिया है, ID equals to designation. So अगर मैं ब्राउज़र में चेक करूँ और इंस्पेक्ट करूँ, अगर मैं यहाँ पर एरो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे डेजिग्नेशन में जाता हूँ, तो यहाँ पर आपको इनपुट में आपको आईडी डेजिग्नेशन दिख जाएगा। इसी तरीके से हम प्लेस होल्डर भी ऐड कर सकते हैं। सो वो देखते हैं। सो यहाँ पर आईडी के बाद मैं प्लेस होल्डर लिखूँगा। So place holder equals to, और यहाँ पर मैं लिखूँगा योर डेजिग्नेशन। इसको अगर सेव करते हैं और अगर सॉरी होल्डर आएगा, सेव करते हैं और ब्राउज़र में चलते हैं और इसको रिफ़्रेश करते हैं एक बार, तो डेजिग्नेशन में आपको प्लेस होल्डर दिख जाएगा योर डेजिग्नेशन। इसको मैं बंद करता हूँ। सो, इसी तरीके से हम एडिशनल एट्रीब्यूट ऐड कर सकते हैं field component में। ये एक चीज़ हो गई। और दूसरी चीज़ ये है कि इनपुट एलिमेंट की जगह अगर हमें कुछ और एलिमेंट चाहिए तो वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि अगर हमको इनपुट की जगह पे टेक्स्ट एरिया चाहिए तो वो हम कैसे करें वो देखते हैं। सो, मैं चलता हूँ ऊपर और इनिशियल वैल्यूज़ में मैं लिखता हूँ कमेंट्स। एक और प्रॉपर्टी ऐड करेंगे, कमेंट्स इक्वल्स टू एक एम्प्टी स्ट्रिंग। इसको सेव करते हैं और अभी इसका JSX लिखते हैं, ठीक है। सो ये जो डिव है, ओके, जो डेजिग्नेशन का डिव है, उसके बाद एक और डिव बनाएंगे, क्लास नेम MB3 लिखेंगे। इसको क्लोज करते हैं और इस डिव के अंदर मैं लेबल ले लेता हूँ। So label HTML for में आएगा कमेंट्स, क्लास नेम ऐड कर लेते हैं फॉर्म लेबल, ओके, और इसके अंदर आएगा कमेंट्स। और अभी मैं field component का यूज़ करूँगा। सो मैं यहाँ लिखूँगा फील्ड और उसके बाद हम क्लास नेम ऐड कर लेते हैं। जो भी बेसिक चीज़ है वो हम ऐड कर लेंगे। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर इसको टेक्स्ट एरिया करना है तो क्या करना होगा। नेम भी डाल देते हैं। नेम हम लिखेंगे कमेंट्स।
और आईडी भी लगेगा हमको। सो आईडी कमेंट्स ओके इसको बंद करते हैं। सेल्फ क्लोज टैग्स को सेव करते हैं। सो, ये अभी इनपुट एलिमेंट है। अगर मैं ब्राउज़र पे जाता हूँ सो कमेंट्स आपको एक इनपुट एलिमेंट के जैसे दिखेगा। सो, अगर मैं इस एरो पे क्लिक करके यहाँ पर आता हूँ तो आपको यहाँ दिखेगा इनपुट। अभी इसी चीज़ को हमको टेक्स्ट एरिया बनाना है तो हमको क्या यूज़ करना पड़ेगा? हमको एज प्रॉप यूज़ करना पड़ेगा। एक प्रॉप है जिसका नाम है एज तो वो हमको यूज़ करना पड़ेगा। सो यहाँ पर कहीं पे भी लिख सकते हो, यहाँ पर लिखना है एज इक्वल्स टू और इसको मैं लिखूँगा टेक्स्ट एरिया। इसको सेव करते हैं। अभी चलते हैं ब्राउज़र में। सो आपको यहाँ पर दिख जाएगा टेक्स्ट एरिया, ओके। और यहाँ पे भी बॉक्स बड़ा हो गया, टेक्स्ट एरिया हो गया ये, और यहाँ पर भी चेंज हो गया। तो इस तरीके से आप एज प्रॉप का यूज़ करके इसको टेक्स्ट एरिया बना सकते हो। सो एज प्रॉप में हमें इनपुट टेक्स्ट एरिया सिलेक्ट या फिर कस्टम react कंपोनेंट भी यूज़ कर सकते हैं, okay. By default value input ही होती है। सो, अगर हम कुछ भी नहीं रखेंगे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट इनपुट लेगा, ओके। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद अभी हम आगे बढ़ते हैं, इतना तो हो गया, आपको समझ आ गया, ओके। अभी हम रेंडर प्रॉप पैटर्न के बारे में पढ़ेंगे। सो ये थोड़ा एडवांस टॉपिक है, सो ये थोड़ा ध्यान से आप देखना, okay. So render prop pattern से फील्ड को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो देखते हैं। सो, एक और फील्ड मैं ऐड करता हूँ। सो ऊपर इनिशियल वैल्यूज़ में मैं एक और फील्ड ऐड करूँगा और उसका नाम मैं दूंगा एड्रेसेस इक्वल्स टू एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले लेते हैं, ओके। और उसके बाद नीचे आते हैं और इसी तरीके से हम एक काम करते हैं, पूरे डिव को ही कॉपी कर लेते हैं और इसको पेस्ट करते हैं और एच टी एम एल फॉर्म में एड्रेसेस रहेगा, क्लास नेम ठीक है, यहाँ पर एड्रेसेस, ओके। और उसके बाद नेम में मैं एड्रेस ये निकाल देता हूँ एज प्रॉप, नेम में मैं एड्रेसेस डालूँगा, आईडी में भी एड्रेसेस, इसको सेव करते हैं। सो, अभी अगर मैं जाऊंगा ब्राउज़र में तो ये इनपुट ही दिखाएगा आपको। सो, यहाँ पर अगर मैं जाता हूँ सो ये इनपुट एलिमेंट ही बताएगा। सो, लेकिन हमको रेंडर प्रॉप पैटर्न का यूज़ करके इसको इनपुट लगाना है, ठीक है। तो ये तो सही काम कर रहा है, बट ऐसा नहीं चाहिए, हमको उसको रेंडर प्रॉप पैटर्न का यूज़ करना है। सो, उसके लिए हमको उसके अंदर एक फंक्शन पास करना होगा। सो बेसिकली फंक्शन पास करना है एज अ चिल्ड्रन, तो इसको सेल्फ क्लोज टैग निकाल के इसको क्लोजिंग टैग देना पड़ेगा। तो मैं दूंगा फील्ड, ओके। सो ये इसका क्लोजिंग टैग बन गया और इसके अंदर हमको फंक्शन पास करना होगा। सो कर्ली ब्रेसेस लूँगा और फंक्शन हम एक एरो फंक्शन लेंगे, ओके। तो मैं एक एरो फंक्शन ले लेता हूँ और रिटर्न करेंगे इनपुट।
ओके, इनपुट में आईडी होगा अपना एड्रेसेस और नेम भी रहेगा। सो ये दोनों मैं निकाल के यहाँ पर पास कर देता हूँ इनपुट में। ओके, और इनपुट को हम क्लोज करेंगे, इसको मैं सेव करता हूँ और इनपुट टाइप हो जाएगा text. Okay, so input type text लिख दिया, रिटर्न में इनपुट कर दिया। और अगर मैं ब्राउज़र पे जाता हूँ तो ओके एड्रेस शो हो रहा है, लेकिन कोई क्लास सीएसएस की क्लास यूज़ करनी पड़ेगी मेरे ख्याल से। तो ये जो क्लास जो हमने यहाँ दिया है इसको मैं कट करके अगर यहाँ देता हूँ तो ये काम करेगा। यस, ये काम कर रहा है। अगर मैं इसको इंस्पेक्ट करता हूँ और अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा एड्रेसेस पे, सो यहाँ पर ये इनपुट शो हो रहा है, राइट। ओके फ्रेंड्स, तो रेंडर प्रॉप पैटर्न का यूज़ करके हमने ये इनपुट फील्ड बना ली, लेकिन इसमें हमको पास करना होगा प्रॉप्स। मैं आपको बताता हूँ क्यों। और रिटर्न के ऊपर हम कंसोल करेंगे प्रॉप्स को। सो यहाँ पर मैं लिखूँगा रेंडर प्रॉप्स और यहाँ पर लिखूँगा प्रॉप्स। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स लग रहा है आपको, बट जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे ही चीज़ें और क्लियर होती जाएगी। सो मैं अगर कंसोल पे जाता हूँ तो ये आपको यहाँ पर ऑब्जेक्ट दिख जाएगा और ऑब्जेक्ट में तीन प्रॉप्स हैं, एक है फील्ड, एक है फॉर्म और एक है मेटा। तो अगर मैं फील्ड को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर आपको नेम दिखाई देगा, यहाँ पर आपको वैल्यू दिखाई देगी, यहाँ पर आपको ऑन ब्लर दिखाएगा, दिखा देगा और आपको ऑन चेंज। सो इससे हम स्टेट को मैनेज कर सकते हैं। ओके, और अगर मैं अभी फॉर्म ऑब्जेक्ट ओपन करता हूँ, अगर ये फॉर्म ऑब्जेक्ट मैं ओपन करूँगा तो यहाँ पर सारी प्रॉपर्टीज़ आपको मिल जाएगी और अपने हेल्पर मेथड भी मिल जाएंगे। सो प्रॉपर्टीज़ में जैसे कि आपने एरर्स देखा होगा, राइट, हमने वैल्यूज़ देखी है ऑलरेडी, तो वैल्यूज़ है, एरर्स है और मेरे ख्याल से टच भी रहेगा। सो अगर मैं थोड़ा सा इसको अगर ढूंढूँ तो यहाँ पर टच है, सो ये भी आपको मिल जाएगा। ओके, और दूसरा आपको हेल्पर मेथड में यहाँ पर हैंडल सबमिट मिल जाएगा, हैंडल चेंज मिल जाएगा, हैंडल ब्लर मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको फॉर्म प्रॉप में मिल जाएगा। और उसके बाद आता है मेटा। सो मेटा में आपको एरर मिल जाएगा, टच वैल्यूज़ मिल जाएगी। सो अगर इससे हमको ये होगा कि यूज़र ने कोई फील्ड को विजिट किया है कि नहीं, इससे हमको मेटा से मिल जाएगा। ओके, सो मेटा बहुत ही काम की चीज़ है, फील्ड किसी ने विजिट की है कि नहीं ये चेक करने के लिए, एरर मैसेज शो करने के लिए। ओके, सो इन चीज़ों को कैसे यूज़ करते हैं अपने रेंडर प्रॉप पैटर्न में वो हम देखते हैं। सो मैं चलता हूँ वी एस कोड में और अभी क्या करना होगा, अभी हमको डिस्ट्रक्चर करना होगा इन तीनों फील्ड्स को। सो यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉन्स्ट, और अभी इसके बाद जो तीनों फील्ड है, सबसे पहली है फील्ड, उसके बाद है फॉर्म और उसके बाद है मेटा। तो ये तीनों को डिस्ट्रक्चर करेंगे प्रॉप से। ओके, सो ये तीनों डिस्ट्रक्चर हो गई। और अभी हमको इनपुट में यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस के अंदर स्प्रेड ऑपरेटर यूज करना है, डॉट डॉट डॉट, और फील्ड को स्प्रेड करना है। सो फील्ड को स्प्रेड करने का रीज़न ये है, सो उससे हमें नेम, वैल्यू, हैंडल चेंज और हैंडल ब्लर मिल जाएगा। ओके, इसलिए हमें यहाँ पर स्प्रेड ऑपरेटर लगाना होगा फील्ड के लिए। ओके, अभी मेटा प्रॉप का यूज़ करेंगे एरर्स रेंडर करने के लिए। सो, मैं इस इनपुट के ऊपर या फिर इनपुट के बाद मैं यहाँ पर एक कंडीशन लिखूंगा, ये meta dot touch and meta dot error, अगर ये ट्रू है सो एक डिव रेंडर करो जिसमें हम एरर शो करेंगे। So meta dot error, okay, या फिर नल। इसको मैं सेव करता हूँ। ये रेड क्यों दिखा रहा है? ओके, हाँ, ये दोनों को एक डिव में लेना पड़ेगा। अगर यहाँ पर जाते हैं तो आपको दिखेगा यहाँ पर module failed, unexpected token. Okay, ये सब छोड़ दो। प्रॉब्लम क्या है, एक मिनट, अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, पार्सिंग एरर, ठीक है, इसका इसका मतलब क्या है, यहाँ पर एक डिव ले लेते हैं। ओके, इसको क्लोजिंग डिव को यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा, इसको सेव करते हैं, सो सारा एरर चला जाएगा। ओके, इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ। Object are not valid as a render child. If you mean to render a collection of children, use an array instead. कहीं पे कुछ मिस कर दिया है लगता है मैंने, but object are not valid as a uh, React child, object with keys. If you mean to render a collection, line number कौन सा है ये? लाइन नंबर भी नहीं दिखा रहे। लाइन नंबर 83 नहीं, यहाँ पर देखते हैं, एक वार्निंग दिखा रही है, basic form, form is not assign. ठीक है, वो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम कुछ और है जो कि देखना पड़ेगा मुझे। ओके, सो एरर यहाँ पर दिखा रहा है कि object are not valid as React child, object with keys, if you mean to render a collection of children use an array. So अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, सो जैसे कि मैंने बताया स्प्रेड ऑपरेटर का यूज़ करके हमको नेम, वैल्यूज, हैंडल चेंज और हैंडल ब्लर मिल जाएगा। सो नेम की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। ओके, सो नेम अगर मैं यहाँ से निकालता हूँ और इसको सेव करता हूँ और अभी अगर ब्राउज़र में जाता हूँ, सो इसको रिफ़्रेश करते हैं, तो भी आ रहा है एरर। तो अगर मैं नेम को यहाँ पर पास कर दूँ फील्ड के अंदर, तो फील्ड के अंदर अगर मैं नेम को पास कर दूँ और अगर अभी चेक करें तो ये काम कर गया। ओके फ्रेंड्स, तो जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा है, ओके, तो ये वर्क कर रहा है बिल्कुल ठीक तरीके से। इसको इनपुट मिल गया, टाइप टेक्स्ट, आईडी मिल गया, नेम मिल गया, देखो एड्रेस। ओके, सो नेम हमको पास करना है बट यहाँ पर फील्ड में पास करना है, ठीक है, और आईडी यहाँ पे इनपुट में, लेकिन नेम एट्रीब्यूट जो है वो field prop में आएगा, field component में आएगा। अगर मैं आईडी भी यहाँ पास करूँ तो क्या होता है, ये मैंने कभी ट्राई नहीं किया था, पर ट्राई करते हैं, ट्राई करते हैं। तो आईडी तो यहाँ से गायब हो गया। देखते हैं, मुझे सिर्फ देखना था कि आईडी अगर यहाँ देते तो क्या होता है। सो आईडी नहीं आ रहा है, नेम आ रहा है बट आईडी नहीं आ रहा है। सो आईडी के लिए ऑब्वियसली हमको यहाँ पर ही देना पड़ेगा। ओके, सो ये थोड़ा ध्यान में रखना, नेम एड्रेसेस यहाँ पर आ जाएगा और आईडी यहाँ पर आएगा। सो इस तरीके से रेंडर प्रॉप का रेंडर मेथड का यूज़ करके हमने ये इनपुट लेके आए यहाँ पर एड्रेसेस का। ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्लेक्स लग रहा होगा आपको, बट हम आगे आने वाले वीडियोस में इसका और भी यूज़ करेंगे, सो थोड़ा थोड़ा यूज़ टू हो जाओगे। ओके, तो मेरे ख्याल से वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा ऐसा मुझे लग रहा है। सो एक काम करते हैं, ये जो आपको दिख रहा होगा फॉर्म, अभी फ़िलहाल हम यूज़ नहीं कर रहे, बट आगे आने वाले वीडियोस में हम देखेंगे इसको कैसे यूज़ करते हैं। इसलिए यहाँ पर वार्निंग दिखाई दे रही होगी आपको अगर मैं कंसोल पे जाता हूँ तो। वीडियो थोड़ा बड़ा है, लेकिन थोड़ा एक दो एक दो बार आपको भी देखना पड़ेगा। सॉरी, यहाँ पर नहीं, अगर मैं यहाँ पर करता हूँ तो यहाँ पर वार्निंग दिख रही है आपको, form is assign a value but never use. So ये लिंटिंग का एरर है बिकॉज फॉर्म कहीं पे यूज़ नहीं हुआ है। सो, वो हम आगे आने वाले वीडियोस में भी इसका यूज़ करेंगे और हम सिलेक्ट मेथड, सिलेक्ट जो है टेक्स्ट एरिया यूज़ किया, ऐसे सिलेक्ट भी है तो सिलेक्ट का भी देखेंगे कैसा है, और कस्टम कंपोनेंट्स भी कैसे यूज़ करते हैं फॉर्म में वो भी हम देखेंगे। सो रेंडर पैटर्न हमें तब काम आएगा जब हमें कस्टम कंपोनेंट हमारे फॉर्म में चाहिए। ओके, सो वीडियो ज़्यादा बड़ा ना हो जाए इसलिए इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। बाय।